Welcome back to all in delicious kitchen. तो चलिए आज हम बनाते हैं दिवाली स्पेशल khaja recipe. बहुत ही इजी और सिंपल मेथड के साथ हम इसको बनाएँगे और एकदम से परफेक्ट चिरोटे या khaja बनके तैयार होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, कम इंग्रेडिएंट्स के साथ हम इसको बनाएँगे। तो यहाँ पर हमें लेना एक कप मैदा, बस ऐसे ही इंग्रेडिएंट्स चाहिए तीन चार, और हमारा khaja बनके तैयार। और यहाँ चार चम्मच मैं डाल रही हूँ रिफाइंड ऑयल। अगर आप इसकी जगह पर घी का यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको हमें अच्छा सा मोयन देना है, तो इस तरह से हमें इसको मिक्स करना है। देखिए हाथ में जैसे लड्डू बांधते हैं ना, उस तरह से बंधने लग गया है, तो परफेक्ट इसका ये मोयन तैयार है। अब हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे पानी। ये आधे कप से कम पानी से भी, एक चौथाई कप से भी कम पानी लगता है, तो उतना हमें पानी ले लेना है। और इसको हमें टाइट डो तैयार करना है, सॉफ्ट डो तैयार नहीं करना है। जैसे मठरी वगैरह के लिए करते हैं ना, बस उसी तरह का डो हमें रेडी करना है। तो ये हमारा डो तैयार हो गया और इसको हम रख देते हैं दस मिनट के लिए सेट होने के लिए। तो अभी नेक्स्ट हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक पैन में या प्लेट में दो चम्मच घी लेंगे और इसको हमें हाथ से मथना है इस तरह से। इसका क्या करेंगे हम, इसका एक हम लिक्विड बनाएंगे। जब khaja बनाते हैं तो उसकी लेयर्स को क्लियर करता है, ये लेयर्स बनाने में हेल्प करता है। तो उसके लिए हमें ये एक लिक्विड सा बना के तैयार करना पड़ता है। तो इसमें हमने घी लिया है और एक चम्मच मैदा ऐड कर लिया है। तो हम इसको बीच बीच में लगाएंगे, जब लेयर्स बनेंगी ना तब, तो वो आगे का प्रोसेस आगे दिखाएंगे। तो ये तैयार है, इसको हम एक कटोरी में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए आटा हमारा सेट हो चुका है। अभी हमें इसको थोड़ा सा और मथ लेना है इस तरह से, और इसकी हमें लोइयाँ तोड़ लेनी है इस तरह से। आप जैसी लोइयाँ तोड़ना चाहें, ज़्यादा बड़ा तो बड़ा भी कर सकते हैं, बाकी तो इसमें छोटी लोई बड़ी लोई ऐसे तोड़ लो, बाद में तो ये khaja बनना ही है। तो इस तरह से इनको हमें लोइयाँ की शेप में कर लेना तैयार। इसी तरह से सारी लोई को हम बना लेंगे। अभी हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। तो यहाँ पर थोड़ा सा मैंने मैदा छिड़क लिया है प्लेटफॉर्म पर या चकला जो भी आप यूज़ करें उस पर, और इस तरह से पूड़ी बनानी है इसकी हमें, और बिल्कुल पतली पतली, जितनी पतली हो सके उतनी पतली आप इनको तैयार कीजिए। तो इस तरह से सारी पूड़ी हमको तैयार कर लेनी है। ये देखिए, ये इस तरह की हमें पूड़ी रेडी करनी है और सबसे पहली वाली पूड़ी को हमें बड़ा रखना है। ये सबसे पहली वाली पूड़ी हम यूज़ करेंगे, वो थोड़ा सा हमें बड़ा रखना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। बाकी पूड़ियाँ छोटी हो सकती हैं, लेकिन ये बड़ी होनी चाहिए। तो इसको क्या करना है, इस तरह से हमें पूड़ियों को तैयार कर लेना है। पूरी पूरी तैयार है हमारी। और जो बड़ी वाली पूड़ी है, सबसे पहले इसको ले लेते हैं। अब हम इस पर जो हमने वो लिक्विड से तैयार किया था ना घी का, वो ऐड करेंगे इस तरह से। इससे क्या होता है, khaja के अंदर लेयर्स बनती हैं, यही इसको सेपरेट करता है। जैसे पराठा बनाते हैं ना, तो उसी तरह से इसमें भी लेयर्स आनी ज़रूरी होती हैं। लच्छा पराठा बनाते हैं और तिकोना पराठा बनाते हैं, तो इस तरह से इनको सारी जो पूड़ियाँ हैं एक दूसरे के ऊपर इस तरह से रख लेनी है। और हाँ, घी की घी ज़रूर लगाना है बीच में, घी और मैदे का घोल ज़रूर लगाना। और इस तरह से हमें इसको फोल्ड कर लेना है। ये मेरी आठ दस पूड़ियाँ बन के तैयार हुई, तो मैंने ये दो इस तरह से इस तरह से हमने फोल्ड कर ली है दो जगह। और वो लास्ट में अगर फोल्ड हुआ है तो थोड़ा सा पानी इसमें हम लगा देंगे ताकि ये चिपक जाए, नहीं तो ये छूटने लगेगा तो khaja हमारा बिखर सकता है। तो अब हम इसको रोल जैसा तैयार कर लेंगे, इस तरह से इसको हम फैला लेंगे। देखो कितना लंबा हो गया ना, इसी तरह से बस हमें अब इसको करना है कट। तो पहले साइड से इस तरह से निकाल देते हैं कॉर्नर को और बीच में से इसको इस तरह से कट कर लेना है। आप अगर थोड़े बड़े साइज़ की khaja बनाना चाहते हैं, जैसे मार्केट में मिलते हैं, तो इसको बड़ा कट मारिए इसमें मैदे में। अगर छोटे जैसे घर पर नॉर्मली बनाने हैं इस तरह के, तो आप इतने बड़े कट कर सकते हैं इसको। और इस तरह से इसको उंगली से प्रेस कर देना, ये प्रोसेस करना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए इस तरह से, इससे क्या है, लेयर निकल के आएंगी khaja के अंदर। तो इसको हमें हल्का सा बेल लेना है, बहुत हल्का सा, इस तरह से दो तीन बेलन इसमें मार के हल्का सा बेल लेना है। और इसी तरह से हमको सारी चीज़ों इनको तैयार कर लेना है। तो ये तैयार है। अब हम बनाएंगे चाशनी। तो यहाँ चाशनी के लिए एक कप मैं यहाँ ले रही हूँ चीनी और एक कप ही हमें यहाँ लेना है पानी। चीनी में काला काला कुछ आ गया है, उसको हम निकाल देते हैं। तो अब हम इसकी चाशनी तैयार करते हैं। चीनी डिज़ोल्व हो चुकी है।
अब हम इसमें ऐड करेंगे दो कुटी हुई इलायची। बहुत अच्छा टेस्ट फ्लेवर देते हैं इलायची। और थोड़े से यहाँ ले रही हूँ मैं केसर के धागे। अगर है तो लीजिए, नहीं तो ये स्किप भी कर सकते हैं, टोटली ऑप्शनल है। और अब मैं इसमें डालूँगी चार पाँच ड्रॉप्स नींबू का रस। इससे क्या होता है, क्रिस्टल नहीं आते हैं चाशनी के अंदर। और हम चाशनी को इस तरह से चेक करेंगे और हमें परफेक्ट एक तार की चाशनी चाहिए, थोड़ा सा कम तार बने इस तरह का, बस इस तरह का, इससे ज़्यादा तार नहीं बनना है और हमारी चाशनी बनके तैयार हो जाएगी। तो इसको अलग रख देते हैं। यहाँ कढ़ाई में हमने ऑयल ले लिया है, इसमें हम इसको डालेंगे khaja बनाने के लिए। और ध्यान रहे कि ऑयल को बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर ही हमें गरम करना है और लो फ्लेम पर हमको khaja को सेकना है, क्योंकि इनका अंदर तक सेकना ज़रूरी है, तभी इसकी लेयर्स निकल के आएँगी। तो धीरे धीरे इनको हमें ब्राउन होने देना है, नहीं तो अगर आपने फास्ट गैस पे इसको सेक लिया तो ये अंदर से कच्चे रह जाएँगे, बिल्कुल क्रिस्पी कुरकुरे बन के तैयार नहीं होंगे। तो इस तरह से चलाते हुए इनको हमें सेकना है। और ये देखिए लेयर्स की छटने लगी हैं अंदर से, दिख रही है ना, ये देखिए कितने सुंदर khaja बन के तैयार हुए हैं, सेक चुके हैं। दूसरा बैच भी हमें इसी तरह से तैयार कर लेना है और फ्लेम को रखना है लो। बिल्कुल हलवाई स्टाइल आज स्टाइल के आज khaja बन के तैयार होंगे और आप इनको बस खाते ही रह जाएँगे। बेसिकली ये वेस्ट बंगाल की स्पेशल मिठाई में आता है और दिवाली पे स्पेशल बनाए भी जाते हैं। और अब तो ऑल ओवर इंडिया में इनका प्रचलन है, दिवाली पर ख़ास मिठाई के रूप में इनको जाना जाता है। तो ये khaja हमारे सिक चुके हैं। ये देखिए कितनी सुंदर लेयर्स निकल के आई हैं इनके अंदर। एक और दिखाती हूँ, ये देखिए। अब हम इसको चाशनी के अंदर डुबो लेते हैं। चाशनी भी हमारी ठंडी हो चुकी है और गाढ़ी हो चुकी है। इसमें इस तरह से इनको डुबो के हमें दो तीन मिनट के लिए इनको रखना है ताकि अंदर तक इनमें चाशनी भर जाए। कितने सुंदर लग रहे हैं ना रसीले रस भरे khaja. ये देखिए इनको हम और दूसरा बैच भी डाल देते हैं। तो इस तरह से इनको दो तीन मिनट के बाद हम एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। तो यहाँ हम इनको निकाल लेते हैं दो तीन मिनट बाद, प्लेट में इस तरह से रख लेते हैं। और इनको आप दो तीन हफ़्ते के लिए बिना फ्रिज के स्टोर करके भी खा सकते हैं, ख़राब नहीं होते हैं बिल्कुल भी। दिवाली स्पेशल बहुत सारी स्वीट्स की recipe की लिंक भी मैंने एंड स्क्रीन में आपको दे रखी है, आप वहाँ उसको वॉच कर सकते हैं और अपनी दिवाली पर अच्छी अच्छी recipe बनाइए। तो लीजिए khaja हमारा बन के तैयार है, आप इसको ज़रूर बनाइए, बहुत ही अच्छी recipe है, बहुत पसंद आने वाली है घर में लोगों को, जो भी इसको खाएगा तारीफ़ करके ज़रूर जाएगा। तो ये हमारे khaja तैयार है। अभी हम इसको देखिए तोड़ के भी दिखाएँगे, कितने क्रिस्पी और टेस्टी लग रहे हैं ना एकदम से रस पर। ये देखिए एकदम से बिल्कुल अच्छी तरह से टूट रहे हैं, एकदम से क्रिस्पी हैं। तो आप इनको ज़रूर बनाइए, इस दिवाली खाइए, सबको खिलाइए। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।